मोहम्मद Yunus ने इच्छा जताई थी अमेरिका में भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने की, जिसको भारत की तरफ से रिजेक्ट कर दिया गया है।
Bangladesh आ गया घुटनों पर। Bangladesh ने अब भारत के सामने गिड़गिड़ाना शुरू कर दिया है, ठीक उसी तरह से जिस तरह से मियाँ मुज्जू मालदीव वालों ने गिड़गिड़ाना महीने दो महीने पहले ही शुरू कर दिया था। कारण दोनों के एक ही हैं।
डेढ़ महीने से Bangladesh के अंदर एक हज़ार से ज़्यादा जो है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ बंद हो चुकी हैं और अब जो है दस हज़ार करोड़ की जो इन्वेस्टमेंट है, जो बांग्लादेशी ब्रांड है, वो यूपी की गवर्नमेंट से बात करके वहाँ शिफ्ट हो रहे हैं।
अभी तो देखिए ये भी पता नहीं है कि आया मोदी साहब ओब्लाइज करते हैं कि नहीं करते, जो कि हम कह रहे थे कि मोदी साहब बहुत जिद्दी हैं, वो नहीं करेंगे।
आए दिन कोई ना कोई बैड न्यूज़ Bangladesh से सुनने को मिलती है, कभी इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज, कभी ये सुनने को मिलता है कि भाई इंडिया के 800 मिलियन डॉलर देने हैं।
ये भी तुम कुछ नहीं कर सकते कि तुम्हारी जो 400 बिलियन डॉलर की जो इकोनॉमी है वो भारत के बिना चल नहीं सकती, क्योंकि तुम के बेसिस पे तुम खड़े हो, वो भारत से कपास का धागा यार्न आयात करके ही चलती है।
दूसरी जानिब अगर हम मेडिसिन की बात करें तो अब Bangladesh के अंदर आएगा मेडिसिन का भी बहुत बड़ा बहरान, क्योंकि थर्टी परसेंट जो रॉ मटेरियल है मेडिसिन का वो इंडिया से जाता है और इंडिया का जो एक्सपोर्टर है अब वो Bangladesh के इम्पोर्टर पे ट्रस्ट नहीं कर रहा, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से एंटी इंडिया के नारे लगाए तो
और ये प्रदर्शन कर रहे हैं Bangladesh की विपक्षी पार्टी बीएनपी के कार्यकर्ता, और ये प्रोटेस्ट पिछले तीन दिनों से जारी हैं और दिन प्रतिदिन बड़े होते जा रहे हैं।
सो Bangladesh कंगलादेश बनने जा रहा है और उसकी जो इंडस्ट्रीज है बड़ी तेज़ी से जो है आ, निकल के इंडिया की तरफ जा रही है। और
नमस्कार दोस्तों, Jai hind. Bangladesh में भारतीय विरोधियों के बीच आपस में लड़ाई शुरू हो गई है। पूरे Bangladesh में दंगे फसाद हो रहे हैं। वर्तमान सरकार जो अभी-अभी आई है, जिसके प्रधानमंत्री मोहम्मद Yunus हैं, उनके खिलाफ जोरदार प्रोटेस्ट शुरू हो चुके हैं। ये प्रोटेस्ट पिछले तीन दिनों से जारी हैं और दिन पर दिन बड़े होते जा रहे हैं और मांग कर रहे हैं कि जल्द से जल्द फिर से इलेक्शन कराया जाए। इसके साथ ही Bangladesh की अर्थव्यवस्था धीरे-धीरे बर्बाद होती जा रही है। Bangladesh की एक लौती इंडस्ट्री जो कपड़े का काम करती है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री, जिसे Bangladesh की अर्थव्यवस्था का सबसे बड़ा हिस्सा माना जाता है, वो बर्बाद हो गई है। पिछले एक महीने में एक हजार से ज्यादा टेक्सटाइल कंपनियां बंद हो गई हैं और उनमें से बहुत सी कंपनियां भारत आ रही हैं अपनी फैक्ट्री डालने के लिए। Bangladesh की कंपनी ने तो भारत के स्टेट उत्तर प्रदेश से बात करना शुरू भी कर दिया है अपनी फैक्ट्री डालने के लिए। Bangladesh को बचाने के लिए Yunus भारत के घुटनों पे आ चुका है और भारत से गुहार लगा रहा है कि भारत हमें बचा लो। मोहम्मद Yunus ने तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने की गुहार तक लगाई है, लेकिन भारत ने साफ-साफ इनकार कर दिया है।
Bangladesh आ गया घुटनों पर। Bangladesh ने अब भारत के सामने गिड़गिड़ाना शुरू कर दिया है, ठीक उसी तरह से जिस तरह से मियाँ मुज्जू मालदीव वालों ने गिड़गिड़ाना महीने दो महीने पहले ही शुरू कर दिया था। कारण दोनों के एक ही हैं, क्योंकि आखिरकार तो भाई रोटी खानी पड़ती है, आखिरकार तो बिजली चाहिए, पानी चाहिए, सड़क चाहिए, धंधा चाहिए। बिना इसके तो कोई देश चल नहीं सकता। भले ही जमात इस्लामी वाले और अंसार बांग्ला टीम वाले ये कहें कि भाई जो है दुनिया यहाँ नहीं है, जो कुछ है ज़िंदगी जो है वो आखिरत के बाद शुरू होती है, इसलिए इंसानों, मरदूदों, मुनाफिकों, इस ज़िंदगी में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ों की ख्वाहिश ना कर। जो भी चीज़ अच्छी होती है, चाहे वो हूरें हों और चाहे वो शराब की नहरें हों और चाहे वो अंगूरों के बाग हों, वो सारे के सारे तुमको जन्नत में मिलेंगे, अगली ज़िंदगी में मिलेंगे। तो वो अगली ज़िंदगी की ख्वाहिश दिखाते दिखाते इस ज़िंदगी को बर्बाद करने का काम जो है वो ज़्यादातर इस्लामी जमातें करती हैं। और इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल है, अगर कहीं देखना है तो आप अफ़गानिस्तान में देख सकते हैं। तो अफ़गानिस्तान में जो आधी आबादी है वो तो पूरी तरह से कैद है, वो बुरक़े में कैद है, और बुरक़ा भी वो शटल कॉक। तो ज़्यादातर जो इस्लामी तंजीमें हैं वो यही कर रही हैं। सऊदी अरब और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, यानी जिसको हम कहते हैं अमीरात, वो तो अब इससे बाहर निकल रही हैं, क्योंकि अमीरात ने तो यहाँ तक कर दिया है भाई, ये Bangladesh वाले पता नहीं क्या करेंगे जब उनको ये पूरी तरह से इल्म होगा कि भाई जो उनके अब्बा हैं, यानी सऊदी अरब वाले, आखिरकार सऊदी अरब वाले ही तो मक्का मदीना के मुहाफ़िज़ हैं। तो अब्बा हुजूर ने क्या किया है कि उन्होंने अपने जो निसाब, यानी जो उनका जो सिलेबस है, जो टेक्स्ट बुक में पढ़ाया जाता था, उसमें से कुरान की बहुत सारी आयतें जो हैं वो हटा दी। वो आयतें जो ख़ास तौर से चूँकि उनके उनका जो इतिहास है वो इतिहास ये है कि भाई सऊदी अरब जो था वो एक प्रकार से यहूदियों का ही देश हुआ करता था। वहाँ अधिकतर यहूदी या फिर मूर्ति पूजक, जिनको ये लोग बहुदेववादी या मुशरिकीन कहते हैं, वो वहाँ हुआ करते थे। और इनका जो कंपटीशन बाद में हुआ इस्लाम का, वो इन्हीं यहूदियों से इसलिए हुआ क्योंकि यहूदियों का कहना था कि भाई ये तुम्हारी जो कपोल कल्पना है कि तुम्हारा कोई नया नबी आ गया है, वो हम नहीं मानते, नबी तो हमारा वही पुराना है, हम वो मूसा के हिसाब से ही चलेंगे। Bangladesh वाले जो है वो ये कह रहे हैं कि नहीं साहब, हम तो वही जो पुराना जो है हिसाब किताब अरब वाला, अब अरब वाले भले जो है वो अरब से या अरब की जो पुरानी रिवायतें हैं उनसे निकलना चाहते हो, हम अब असली अरब हैं, अब हम अरबियों को, अरबों को हम सिखाएंगे कि असली इस्लाम क्या है। ये तो इनकी है क्या कहें, हिमाकत। इस पर चलते चलते मोहम्मद यूनुस जी जो हैं, उन्होंने शुरुआत में आपने देखा हो कि अधिकतर जो टेररिस्ट थे जिनको शेख हसीना ने कैद करके रखा हुआ था, उनको सबको दिया छोड़। और जब उनको सबको दिया छोड़ तो उन्होंने जो है वो हंगामा मचाना शुरू ही करना था, तो हंगामा मचाना शुरू कर दिया। उन्होंने जो है वो फैक्ट्रियों को आग लगानी चालू कर दी। और फैक्ट्रियां अगर मान लीजिए किसी अवामी लीग के बंदे की थी तो वो अवामी लीग का बंदा हजारों लोगों को रोजगार दे रहा था, इससे उनको कोई मतलब नहीं था, उनको तो फैक्ट्री में आग लगानी थी तो लगा दी। इसी तरह से उनको कत्लेआम मचाना था तो उन्होंने मचा दिया। उसमें जो है वो अवामी लीग वाले आए सामने, चाहे उसमें हिंदू सामने आए, जो भी आए, जो पूरा एक प्रोडक्टिव सेगमेंट था वो डर के छुप गया। और उन्होंने कहा देखिए ऐसी बात है कि भारत के साथ तो हमको संबंध ठीक रखने ही पड़ेंगे, क्योंकि भारत जो है न केवल हमारा एक बहुत बड़ा पड़ोसी है, भारत हमारा अकेला पड़ोसी है। अब ये इन्होंने जो कहा वो भी तथ्य ही है, क्योंकि म्यांमार के साथ तो इनकी जो सीमा है वो कोई 50 किलोमीटर के आसपास लगती है।
डेढ़ महीने से Bangladesh के अंदर एक हज़ार से ज़्यादा जो है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ बंद हो चुकी हैं और अब जो है दस हज़ार करोड़ की जो इन्वेस्टमेंट है, जो बांग्लादेशी ब्रांड है, वो यूपी की गवर्नमेंट से बात करके वहाँ शिफ्ट हो रहे हैं। और उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो उन्होंने उत्तर प्रदेश को इस वजह से चुना कि योगी आदित्यनाथ ने वहाँ पर टेक्सटाइल पार्क बना दिए हैं, जिससे जो है टेक्सटाइल इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उन्हें फ़ायदा पहुँचेगा, सस्ती ज़मीन मिलेगी और वो तमाम फेवरेबल जो है इन्वायरमेंट उत्तर प्रदेश उनको देगा जो कि एक इंडस्ट्रियलिस्ट को चाहिए। सो Bangladesh कंगलादेश बनने जा रहा है और उसकी जो इंडस्ट्रीज़ है बड़ी तेज़ी से जो है आ, निकल के इंडिया की तरफ जा रही है। और उसी जानिब अगर हम मेडिसिन की बात करें तो अब Bangladesh के अंदर आएगा मेडिसिन का भी बहुत बड़ा बहरान, क्योंकि थर्टी परसेंट जो रॉ मटेरियल है मेडिसिन का वो इंडिया से जाता है और इंडिया का जो एक्सपोर्टर है अब वो Bangladesh के इंपोर्टर पे ट्रस्ट नहीं कर रहा, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से एंटी इंडिया के नारे लगाए तो इंडिया एक के बाद एक हथौड़ा जो है Bangladesh पे बरसा रहा है। और जब तक Bangladesh ऐसे लगता है कि इंडिया से ताल्लुकात बेहतर नहीं करेगा तो इस तरह के जो बड़े बड़े जो धचके हैं वो Bangladesh की इकॉनमी को लगते रहेंगे।
नहीं था, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने इंडियन को टारगेट किया, ठीक है, वहाँ के लोगों को मारा पीटा, और अब इंडिया तो अपना रिएक्शन दिखाएगा ही दिखाएगा। और आज जिस तरह से योगी जी की इतनी बड़ी स्टेटमेंट आई है बांग्लादेशियों के लिए कि जो वहाँ पर फैक्ट्रीज वगैरह बंद कर रहे हैं तो और कहीं ना जाएं, दोबारा इंडिया में आके इन्वेस्ट करें, वहाँ पर अपनी फैक्ट्रीज गए। उत्तर प्रदेश उन्होंने उनको दे दिया कि यहाँ पर आप आके लगाएं। तो यही चीज़ है कि इंडिया के साथ जो बिगाड़ेगा वो इंडिया के साथ तो बिगाड़ेगा, लेकिन वो दोबारा अपनी इंडस्ट्री इंडिया में ही आके लगाएगा।